अब एक खुला मैदान आचुका है जिसमें की बिग बॉस का विनर और लॉक अप का विनर आपस में तकराएगा और ऐसी भड़ी तकर होगी कि इसकी गूंच टी आरपी के रूप में हम सब के सामने आएगी स्वागते आपका मेरे अपने चैनल टेली खजाना हुए मैं हूँ आपका यारों का यार होस राहुल भोच चैनल को प्राफट सब्सक्राइब कर लें अगर आप लोगोंने मुझे इंस्टग्राम पर फॉलो नहीं किया है भी तक तो दना दन फॉलो करना अनिवार्य है चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि आखिरकार लोगप के इस विजेता यानकी मुझे फारुकी की किस्से हो रही है बड़ी भिड़ंत और ये जो बड़ी भिड़ंत है दोस्तों ये बिग बॉस की हिस्ट्री की one of the strongest women दोस्तों जैसे कि हम सब को पता है कि खत्रों के खिला की शूटिंग जो है वो जल्द भी शुरू होने वाली है लेकिन उससे पहले मुनवर की कुछ कमिटमेंट्स हैं जैसे की रैप वैप ये सारी चीजे हैं अब आप सभी दर्शकों को बताना चाहता हूं तो मुनवर पारुकी का रैप वैप तो है लेकिन साती सात यहां पर खत्रों के खलाड़ी के लिए उनका जो स्ट्रॉंग कंटेंडर होगा जिनके साथ लडाई होगी दोस्तों वो और कोई नहीं बलकि सीजन 14 की विजेता रुबिना दिलैक होगी यहां दोस्तों आप लोगों को बताना चाहता हूं कि रुबिना दिलैक का बावाल एकदम कनेक्शन है और रुबिना दिलैक सेलेक्ट भी हो चुकी है यह बात मैंने आपको अल्रेड़ी बताई है इनफेक्ट मैंने क्या यह कई पोर्टल ने यह बात बता दी है तो देखना मज़ेदार रहेगा वैसे आपको बता दो दोस्तों तो रुबिना दिलैक जो है वो आजकल काफी फिट विट भी हो रही है क्योंकि अभिनाफ जो है और अभिनाफ उनको साफ तोर पे बता सकते हैं कि क्या आपको चाहिए अभिनाफ बहुत अच्छा खेल रहा था बट उसका गेम हो गया और उसका गेम क्यों हुआ किसको जितानिक ले हुआ यह भी हम जानते हैं खेल चलिए दोस्तों आके बढ़ते हैं तो यह एक बड़ी भेलंत है जो कि अपनी रुबीना दिलाएक सीजन चौदा की विज़ेतर रुबीना वर्सिस मुनवर फारुकी तो हो गई होगा देखना मज़ेदार रहेगा आपको क्या है कहना इस बारे में कॉमेंट करके जरूर बताईएगा चलता हूँ यारो अपना खयाल रखें मुझे इचाज़ते